गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बउआ लोग, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग ठीक होंगे और मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे बउआ लोग। तो बउआ लोग हम लोग देख रहे हैं, है ना, मैट्रिक फाइनल परीक्षा 2025 के महत्वपूर्ण Subjective Questions का सीरीज हम लोग देख रहे हैं बउआ लोग, है ना, जो आपका class 10th का है Geography यानी भूगोल विषय से लिया गया है। तो बउआ लोग ये हमारा गेस प्रश्न पर है ना, गेस प्रश्न है। हमारी कोशिश यही है कि 100% इसी से आए, है ना। तो ये, ये जो क्वेश्चन का जो सीरीज लाए हैं बउआ लोग, है ना, हम आपको बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चन बैंक से लाए हैं बउआ लोग, है ना। इसमें आपको चुनिंदा चुनिंदा प्रश्न, अ, लेकर आए हैं हम आपके लिए। ये हमारा Part 1 वीडियो होगा बउआ लोग। आप कोशिश कीजिएगा कि भूगोल रटिए नहीं, इसको समझिएगा बउआ लोग, है ना, समझने का प्रयास कीजिएगा। तो चलिए बउआ लोग, है ना, वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हम लोग देखते हैं। देखिए कहता है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, देखिए क्या कहता है। कहता है अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र किसे कहा जाता है? अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र किसे कहा जाता है? ध्यान से समझिएगा बउआ लोग। तो इसको लिखिएगा, उत्तर में कैसे लिखिएगा, लिखिएगा किसी देश की, किसी देश की तटरेखा से 200 किलोमीटर की दूरी तक का क्षेत्र आर्थिक, अ, अप-, अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहा जाता है, है ना। फिर से समझिएगा, समझिएगा किसी देश की तटरेखा से 200 किलोमीटर की दूरी, है ना, 200 किलोमीटर की दूरी तक का क्षेत्र अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहा जाता है। बात के माने मान लीजिए कि ये हमारा भारत का नक्शा है, है ना। आई ये जो तटरेखा है, इसके बाद इधर पानी है, इधर क्या है, पानी है, है कि नहीं, इधर क्या है, पानी है। तो ये जो तटरेखा से कितना किलोमीटर तक के, तो 200 किलोमीटर तक के, है ना। ये जो तटरेखा है, तटरेखा से आपको यहाँ 200 किलोमीटर तक के जो क्षेत्र है ना, सब देश का अप-, है ना, अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाता है। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय हो जाता है, है ना। 200 तक उसी देश का क्षेत्र होता है। इस क्षेत्र में वो आदमी मछली पालन कर सकता है, नौका चला सकता है, है ना, बोटिंग करवा सकता है, या फिर समुद्र से कुछ भी निकाल सकता है, तो उसका अपना क्षेत्र होगा, समझे। तो इसी को बोलता है अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र। आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा वो लोग, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर हम, है ना, 2 देखते हैं। अब समझिएगा बोलो। क्वेश्चन नंबर दो देखिए क्या कहता है। कहता है जैव संसाधन की प्राप्ति कहाँ से होती है? जैव संसाधन की प्राप्ति कहाँ से होती है? ये सब vvi क्वेश्चन है बउआ लोग, है ना। ये सब बोर्ड परीक्षा में आया हुआ क्वेश्चन है जो हम हम आपके लिए लेकर के आए हैं, है ना। और आशा है कि ये सब क्वेश्चन फिर से दोबारा पूछेगा, है ना। तो ये सब vvi क्वेश्चन है बउआ लोग, कोशिश कीजिएगा इसको पूरी अच्छी तरह से समझ लीजिए। कहता है जैव संसाधन की प्राप्ति कहाँ से होती है? तो इसका उत्तर लिखिएगा, जैव संसाधन की प्राप्ति जीवमंडल से होती है। जैव संसाधन की प्राप्ति जीवमंडल से होती है और इनमें जीवन व्याप्त होती है, है ना, माने इसमें जीवन होता है। जैसे में मनुष्य, वनस्पति, प्राणी, है ना, जात, मत्स्य जीवन, पशुधन, ये सब हमारा जैव संसाधन है बउआ लोग। ये सब क्या है? जैव संसाधन है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर चलते हैं बउआ लोग। देखिए कहता है क्वेश्चन नंबर थ्री कि है ना, क्योटो सम्मेलन कहाँ और क्यों आयोजित हुए? क्योटो सम्मेलन कहाँ और क्यों आयोजित हुए? तो चलिए बउआ लोग इसका उत्तर देखिएगा कैसे लिखिएगा। लिखिएगा दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में, दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में पृथ्वी को ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए जापान के, है ना, क्योटो में सम्मेलन आयोजित हुए। जापान के कहाँ? क्योटो में, क्योटो है ना, जगह है क्योटो जापान के है, है ना, जापान के क्योटो में सम्मेलन आयोजित हुए। यही था बगल हमारा क्योटो सम्मेलन। कहाँ हुआ था? तो यह हुआ था हमारा जापान के क्योटो में। क्यों हुआ था? तो ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए। ग्लोबल वार्मिंग मतलब बहुत अत्यधिक गर्मी पड़ रहा था, बहुत अत्यधिक गर्मी पड़ रहा था, तो उससे बचने के लिए वहाँ पे सम्मेलन हुआ था। कब हुआ था? तो दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। क्लियर है? तो चलिए क्वेश्चन नंबर अब हम लोग फोर चलते हैं बाबा लोग, है ना। देखिए कहता है क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, है ना। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है, इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबा लोग, है ना, ध्यान से पढ़िएगा। कहता है सतत विकास किसे कहते हैं? सतत विकास किसे कहते हैं? तो इसको है ना लिखिएगा इस तरह से, लिखिएगा पर्यावरण को बिना क्षति पहुंचाए, पर्यावरण को बिना क्षति पहुंचाए भविष्य की आवश्यकताओं के मद्देनजर, है ना, वर्तमान विकास को कायम रखा जा सके।
समझ रहे हैं? पर्यावरण को बिना क्षति पहुंचाए भविष्य की आवश्यकताओं के मद्देनजर वर्तमान विकास को कायम रखा जा सके, ऐसी धारणा सतत विकास कही जाती है, है ना। माने पर्यावरण को कोई हानि नहीं पहुंचाना है, कोई क्षति नहीं पहुंचाना है, और भविष्य की जो आवश्यकता है उसकी भी पूर्ति करना है, इसी को क्या कहा जाता है? सतत विकास कहा जाता है। क्लियर है? आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा बउआ लोग। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग, है ना, फाइव की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या कहता है। कहता है कार्यक्रम इक्कीस क्या है? ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बउआ लोग, है ना। कार्यक्रम इक्कीस क्या है? तो कार्यक्रम इक्कीस है, इसको लिखिएगा, देखिएगा कैसे लिखिएगा। लिखिएगा संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण और विकास के, है ना, तत्वाधान में, है ना, रियो डी जेनेरो सम्मेलन में राष्ट्र, है ना, राष्ट्राध्यक्षों राष्ट्र राष्ट्राध्यक्षों द्वारा स्वीकृति स्वीकृत, है ना, पृष्ठीय एक घोषणा पत्र है, जिसमें सतत विकास को प्राप्त करने के लिए इक्कीस कार्यक्रम को स्वीकार किया गया था। अच्छा, जो सभी सतत विकास जो कार्यक्रम चलाया गया था ना बउआ लोग, तो उसमें इक्कीस कार्यक्रम को स्वीकार किया गया था कि इस तरह से आपको, है ना, राष्ट्र को बिना क्षति पहुंचाए आपको इस तरह से काम करना है। तो उसमें इक्कीस कार्यक्रम को स्वीकृति दिया गया था, है ना, स्वीकृत किया गया था। तो उस इक्कीस नियम बनाया गया था, है ना, कार्यक्रम यानी इक्कीस वो नियम बनाया गया था, उसी के आधार पे काम करना है सब देश को, है ना। तो यही है कार्यक्रम इक्कीस। आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा बउआ लोग। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर, है ना। ये सब Subjective Questions है बउआ लोग। क्या कीजिएगा, है ना, कि इसको दो बार तीन बार आप पहले खुद से पढ़ लीजिए, उसके बाद इसको अच्छी तरह से समझने के बाद, है ना, दो बार तीन बार इसको कॉपी पर लिखने का प्रयास कीजिए। लिखने से यह होगा कि आपको ये पूरी तरह से याद हो जाएगा, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपने इसे लिख दिया अपनी भाषा में तो ये हमेशा के लिए आपका अपना हो जाएगा, है ना। तो चलिए क्वेश्चन नंबर छः देखिए क्या कहता है। कहता है संसाधनों के विकास में मनुष्यों की क्या भूमिका है। संसाधनों के विकास में मनुष्यों की क्या भूमिका है, है ना। तो चलिए इसको कैसे लिखिएगा, लिखिएगा संसाधनों के विकास में मनुष्यों की निम्न भूमिका है, है ना। संसाधनों के विकास में मनुष्यों की निम्न भूमिका है, है ना। इसको पॉइंट बाय करके हम दर्शाए हैं बउआ लोग, है ना। तो पॉइंट फर्स्ट में लिखिएगा मानव प्रौद्योगिकी द्वारा ना प्रकृति के साथ क्रिया करते हैं और अपने आर्थिक विकास की गति को तेज करने के लिए संस्थाओं का निर्माण करते हैं। यह है हमारा पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट में कैसे लिखिएगा, लिखिएगा मनुष्य पर्यावरण में पाए जाने वाले, है ना, पदार्थों को संशो-, संशोधनों में परिवर्तित करते हैं तथा उन्हें क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। तो ये था बगल लोग हमारा क्वेश्चन सिक्स का आंसर, है ना। इस तरह से लिखिएगा तो आपको बोर्ड एग्जाम में नंबर नहीं कटेगा बगल लोग। चलिए तो क्वेश्चन नंबर अब हम लोग सेवन में चलते हैं ना। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या कहता है, कहता है कि भारत में उपजाए जाने वाले, है ना, खाद्य एवं व्यावसायिक फसलों के नाम लिखिए। इस सब में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बगल, ये सब क्वेश्चन में आया गया है प्रश्न है ना, ये सब प्रश्न में पूछा गया है पहले के क्वेश्चन में। बोर्ड एग्जाम से हम लाए हैं आपके लिए सारा उठा करके चुनिंदा चुनिंदा जो बार बार क्वेश्चन देखने को मिलता है वही सब क्वेश्चन लाए, फालतू क्वेश्चन नहीं लाए हैं आपके लिए। तो चलिए इसको समझिएगा, है ना, इसको लिखिएगा कि भारत में उपजाए जाने वाले प्रमुख खाद्य फसल, है ना, कौन कौन है, तो चावल, गेहूं, मकई, दाल, सब्जी, मूंगफली तथा, है ना, ये तो हुआ खाद्य फसल में। अब कह रहा देखिए व्यावसायिक फसल के नाम लिखिए, तथा व्यावसायिक फसल, है ना, व्यावसायिक प्रमुख फसल हैं गन्ना, चाय, कहवा, तंबाकू, जूट, है ना। खाने के लिए मैंने जो उपजाया जाता फसल है वो चावल, गेहूं, मकई, दाल, सब्जी, है ना, मूंगफली सब है। अब व्यवसाय माने हमको कुछ रखना है, उसके बाद उसको क्या करना है, बेचना है दूसरे देशों को, अपने शहरों में बेचना है, व्यवसाय के लिए, बेचने के लिए जो उपजाया जाता है वह फसल है गन्ना, चाय, कहवा, तंबाकू, जूट, ये सब है बगल। तो क्लियर है, आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन नंबर सात का आंसर। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर एट चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर एट देखिए क्या कहता है, कहता है प्रथम पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन कब और, और होगा बगल, है ना, और कहाँ हुआ था। प्रथम पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन कब और कहाँ हुआ था। तो देखिए इसका आंसर ऐसे लिखिएगा, है ना, लिखिएगा प्रथम पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन तीन से चौदह जून, तीन से चौदह जून उन्नीस सौ बानवे को रियो डी जेनेरो में किया गया। कहिया, तीन से चौदह जून, है ना, उन्नीस सौ बानवे में, चौदह जून उन्नीस सौ, है ना, तीन से चौदह जून उन्नीस सौ बानवे को रियो डी जेनेरो में किया गया था, जिसमें है ना, विकसित एवं विकासशील देशों के लगभग प्रतिनिधियों ने भाग लिया। यही था हमारा बगलों पर प्रथम पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन, है ना, कब और कहाँ हुआ था। तक हुआ था, कब हुआ था? तो तीन से चौदह जून उन्नीस सौ बानवे को। और कहाँ हुआ था? तो रियो डी जेनेरो में। क्लियर है? चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर चलते हैं बउआ लोग, है ना। तो क्वेश्चन नंबर देखिए नाइन क्या कहता है, कहता है संभाव्य संसाधन क्या होते हैं। संभाव्य संसाधन क्या होते हैं, उदाहरण देकर समझाएं। ये सब दो नंबर क्वेश्चन में आता है बाबा लोग, है ना, ये सब दो नंबर क्वेश्चन में आता है। तो चलिए इसको लिखिएगा, कैसे लिखिएगा, संभाव्य संसाधन वे संसाधन है जिनकी खोज तो हो चुकी है, जिनकी खोज तो हो चुकी है परंतु उसका उपयोग नहीं किया गया है। उदाहरण के लिए हम कह सकते हैं राजस्थान तथा गुजरात में पवन ऊर्जा तथा पवन ऊर्जा तथा विकास की अत्यधिक क्षमता है, है ना। माने आशा है कि राजस्थान और गुजरात में पवन ऊर्जा उत्पादन किया जा सकता है, सब कुछ जानता है, मैं इसका अभी कुछ उपयोग नहीं किया है, है ना। तो इसीलिए कह रहा है संभाव्य संसाधन क्या होते हैं, उदाहरण देकर के समझा समझाएं, है ना। तो ये था हमारा क्वेश्चन नौ का आंसर। तो आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा बगल लोग। अब चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन की ओर चलते हैं, है ना। तो चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए टेन क्या कहता है, है ना, दस इसका देखिएगा, कहता है भूमंडलीकरण के भारत पर प्रभाव को स्पष्ट करें। भूमंडलीकरण के भारत पर प्रभाव को स्पष्ट करें। हम ये सब vvi क्वेश्चन है बाबा लोग, ये सब बार बार बोर्ड एग्जाम में आपको देखने का मिलेगा। नहीं विश्वास है तो क्वेश्चन बैंक पर जा करके देख लीजिए, है ना, वहाँ पे सारा क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। जो बार बार क्वेश्चन पूछा ना वही क्वेश्चन हम आपके लिए लाए हैं, फालतू क्वेश्चन का सीरीज नहीं लाए हैं। तो चलिए ये देखते हैं बाबा लोग इसका आंसर कैसे लिखिएगा। लिखिएगा भारत पर भूमंडलीकरण का प्रभाव जीविकोपार्जन और आर्थिक क्षेत्र में व्यापक रूप से पड़ा है, है ना। फिर से समझिएगा, कह रहा भारत पर भूमंडलीकरण का प्रभाव जीविकोपार्जन और आर्थिक क्षेत्र में व्यापक रूप से पड़ा है। इसका प्रभाव सेवा क्षेत्र, बैंक की एवं सीमा क्षेत्र, पर्यटक उद्योग, सूचना और संचार के क्षेत्र में सर्वाधिक पड़ा है। किसमें किसमें पड़ा है? तो सेवा क्षेत्र बैंक में, सीमा क्षेत्र पर्यटक उद्योग में और संचार क्षेत्र में, क्षेत्र में, है ना, सर्वाधिक पड़ा है। इसने बेरोजगारों को कम किया है तथा रोजगार को नए अवसर है ना उपलब्ध कराए हैं। नागरिकों का जीवन स्तर भी बढ़ी है, नागरिकों का जीवन स्तर भी बढ़ी है। तो ये था बाबा लोग हमारा आज का एक से दस क्वेश्चन का सीरीज। आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा बाबा लोग। और कोई भी दिक्कत हो, कोई भी परेशानी हो बाबा लोग, कोई क्वेश्चन में समझ दिक्कत हुआ हो, है ना, तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, है ना। कमेंट करने में कंजूसी मत कीजिएगा बाबा लोग, क्योंकि हम आपके बड़े भैया हैं, है ना। हम ना आपके बात को समझोगे तो कौन समझेगा, तो इसलिए प्लीज़, है ना, कुछ ना कुछ कमेंट जरूर कीजिएगा बाबा लोग। और हमें यह भी तो पता चलना चाहिए कि जो हम वीडियो बना रहे हैं क्या हमारे बउआ लोग के पास पहुंच पा रहा है कि नहीं पहुंच पा रहा है, इसलिए प्लीज़ कुछ ना कुछ कमेंट जरूर कीजिएगा बाबा लोग। तो आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा बाबा लोग। तो चलिए, है ना, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं बाबा लोग, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, है ना। फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।